documentary film Kali का पोस्टर आने के बाद इसे लेकर खड़े हुए विवाद का मामला अब गरमाया हुआ है। देश में इस फिल्म के पोस्टर का विरोध हो रहा है, फिल्म की निर्माता को गिरफ्तार करने तक की मांग हो रही है। तो वहीं Delhi समेत देश के कई राज्यों में इस फिल्म की निर्माता लीना मणिमेकलाई के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है। फिल्म के पोस्टर पर जो विवाद खड़ा हो रहा है उस पर अब TMC सांसद महुआ मोइत्रा ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। महुआ मोइत्रा ने पोस्टर और फिल्म का बचाव किया है। उन्होंने कहा कि काली के कई रूप हैं। मेरे लिए काली का मतलब मांस प्रेमी और शराब स्वीकार करने वाली देवी है। लोगों की अलग-अलग राय होती है, मुझे इसे लेकर कोई परेशानी नहीं है। मोइत्रा ने कहा कि आप अपने भगवान को कैसे देखते हैं? अगर आप भूटान और सिक्किम जाओ तो वहां सुबह पूजा में भगवान को विस्की चढ़ाई जाती है, लेकिन यही आप उत्तर प्रदेश में किसी को प्रसाद में दे दो तो उसकी भावना आहत हो सकती है। मेरे लिए देवी काली एक मांस खाने वाली और शराब पीने वाली देवी के रूप में है। उन्होंने कहा कि अगर आप तारापीठ जाएं तो काली के मंदिर के पास साधु आपको स्मोकिंग करते हुए मिलेंगे और लोग ऐसी काली की पूजा भी करते हैं। हिंदू होते हुए भी मुझे मेरी काली को मेरे हिसाब से देखने की आजादी है और लोगों को भी होनी चाहिए। आपको अपने भगवान को अपने हिसाब से पूजने की आजादी होनी चाहिए। पूजा का अधिकार पर्सनल स्पेस में रहना चाहिए। जब तक मैं आपके क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं कर रही हूं, मुझे नहीं लगता कि इसकी आजादी होनी चाहिए। मुझे काली के इस रूप से कोई परेशानी नहीं है। दरअसल डॉक्यूमेंट्री फिल्म काली का एक पोस्टर सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। इसमें मां काली को सिगरेट पीते दिखाया गया था। इसके साथ ही उनके हाथ में एलजीबीटी समुदाय का सतरंगा झंडा भी नजर आ रहा है। ये डॉक्यूमेंट्री film film maker Leena Manimekalai की है। मां काली के रूप का ऐसा पोस्टर सामने आने के बाद लोगों ने इसका जमकर विरोध किया और पोस्टर पर धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगाया। कई लोगों ने फिल्म मेकर को अरेस्ट करने की मांग की। ये पूरा मामला अब पुलिस तक पहुंच गया है। Delhi, मुंबई और यूपी में इस फिल्म के पोस्टर को धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाला बताकर FIR दर्ज करवाई गई है।